हिंदु धर्म में तुलसी के पौधे को बहुत ही पवित्र पौधा माना जाता है। इस पौधे में साक्षात भगवान विश्नु और लक्ष्नी का वास होता है। भगवान विश्नु तुलसी पत्र के बिना किसी भी प्रकार का भोग स्वीकार नहीं करते हैं। तुलसी को व तुलसी को मात्र जल देने से क्या फल मिलता है आईए जानते हैं। इस महान कथा के माध्यम से एक बार देवी सत्यभामा भगवान श्री कृष्ण से पूछती हैं। तुलसी को जल देने का महत्व बताने से पहले मैं तुम्हें एक अत्यंत प्राचीन कथा सुनाता हूँ। इस कथा के माध्यम से तुम्हें तुम्हारे सारे प्रशनों के उत्तर मिल जाएंगे। इसलिए हम इस कथा को ध्यान से सुनों श्री कृष्ण कहते हैं हे देवी जो भी मनुष्य केवल इस कथा का श्रवन कर लेता है। उसे सो वर्शों तक तुलसी को जल देने का फलप्राप्त होता है। देवी सत्यभामा कहती हैं हे प्रभू मैं इस कथा को अवश्य सुनना चाहती हूँ आप मुझे वह कथा सुनाएं मैं इसे पूरे ध्यान से सुनूंगी। तब भगवान श्री कृष्ण देवी सत्यभामा को तुलसी को जल देने के महात्मिय की कथा सुनाते हैं। ये देवी सत्यभामा इस विश्य में एक प्राचीन इतिहास है, जो बहुत ही उत्तम और पुर्ण्य फल प्रदान करने वाला है। अपने जीवन में कभी पुर्ण्य के काम नहीं किये। शास्त्रों का अध्ययन नहीं किया, पूजा पाट भी नहीं किया। सदैव अपना मन दूसरों के धन पर लगा कर रहता था, वह दिन में धन कमाता और रात्री में वेश्याओं के साथ राद बिताता था। इस प्रकार से वह अत्यंत पापी धनेश्वर ब्राह्मन अपना जीवन केवल पाप करने में व्यतीत करता था। उसने अपने मुख से कभी भगवान विश्नु का नाम भी नहीं लिया और ना कभी देवी देवताओं का पूजन किया। इस प्रकार से पाप करते हुए उससे अनेक वर्ष बीट गए। फिर वह धनेश्वर ब्राह्मन खरीदी बिख्री करने के लिए महिश्णती पुरी में जा पहुँचता है। उस नगर के पास से नर्मदा नदी बहती है। उस स्थान पर उस नदी में स्नान करने के लिए दूर दूर से लोग आया करते हैं। फिर वह ब्राह्मन उसी नदी के किनारे के एक आश्रम में ठहरता है। उस आश्रम में अनेक विद्वान ब्राहमन पुरानों का पाठन तथा भगवान विश्नु की स्तुती में मग्न रहते थे। वह पाखंडी धनेश भी धोन करता हुआ वहीं पर उनके साथ रुख गया। उन विद्वान ब्राहमनों के साथ रहकर उससे भी श्रीहरी मिलता था। वह उस थान पर एक महीने तक रुका। फिर वहाँ पर आये लोगों ने गायों का पूजन करके ब्राहमनों को भोजन कराया तो उस पापी ब्राहमन ने भी उनके साथ बैठकर भोजन किया और भगवान का प्रसाद ग्रहन किया। वहीं पर उस आश्रम में एक तुलसी का पौधा था। वह ब्राहमन जाने अंजाने में ही उस तुलसी के पौधे में पानी डालता था। उसके मन में कोई विचार नहीं था कि वह क्या कर रहा है। वह रोज सुबह उठकर पात्र में पानी लेकर तुलसी के पौधे में डालता रहता था। फिर एक दिन वह आश्रम में सोया हुआ था तो उस स्थान पर एक सर्प आ गया और उस सर्प ने उसे नींद में ही कात लिया उस पापी ब्राहमन की नींद में ही मृत्यू हो गई सुबह जब अन्य ब्राहमनों ने उसे बेहोश अवस्था में देखा तो उन्होंने उसके मुक में तुलसी पत्र और तुलसी का जल डाल दिया फिर सभी ब्राहमनों को पता चला कि उसकी मृत्यू हो गई है उस पापी ब्राहमन की मृत्यू के बाद उस स्थान पर यम के दूट प्रकट हुए और उसे पकड़कर यमलोक ले जाने लगे रास्ते में जाते हुए वह ब्राहमन विलाप करने लगा और यम्दूतों से कहने लगा हे यम्दूतों मुझे कहां ले जा रहे हो मेरी मृत्यू किस कारण से हुई है तब यम्दूत कहने लगे अरे दुष्ट ब्राहमन तुने जन्म से लेकर मृत्यू तक बहुत पाप किये है तेरे पापों के कारण ही तुझे एक काले सर्पने काट लिया और तेरी मृत्यू हो गई है अब हम तुझे यमलोक लेकर जा रहे हैं वहाँ पर यम्राज तेरे पाप कर्मों का लेखा जोखा देखेंगे और निश्चे थी तुझे वे नरक में डालेंगे फिर वह ब्राहमन जोर जोर से विलाप करने लगा और उन यम दूतों से ख्षमा याचना करने लगा किन्तु यम के दूतों को उस पर जरा सी भी दया नहीं आई और वे उसे पीटते हुए यमलोक लेकर गए जब यम के दूत उस ब्राहमन को लेकर यमराज के सामने पहुँच गए तो यमराज के पास बैठे हुए चित्रगुप ने उस ब्राहमन के जन्म से लेकर मृत्यू तक के कर्मों का लेखा जोखा निकाला और यमराज से कहने लगे है महाराज इस ब्राहमन ने तो बच्पन से लेकर मृत्यू तक पाप ही पाप किये हैं इसने कोई पुण्य का काम नहीं किया है ये तो मूर्तिमान पाप ही है इसे कल्ब भर के लिए नरक में डाल दिया जाए फिर यमराज कहते हैं हे दूद जीवन भर पाप करने वाले इस दुष्ट ब्राहमन को उठा कर ले जाओ और इसे कुम्भी पाक नामक नरक में डाल दो यमराज के आदेश का पालन करते हुए वियम के दूद हसते हुए उस पापी ब्राहमन को लेकर चले गए और उसे मुदगर से पीटने लगे जिससे उस ब्राहमन का मस्तक तूट गया और वे उसे कुम्भी पाक नामक नरक में ले गए उस भायनकर नरक में खौलते हुए तेल के बड़े बड़े गड़े थे जिसके नीचे भायनकर अगनी धधक रही थी फिर यमराज के दूट ने उस ब्राहमन को उस खौलते हुए तेल के घड़े में डाल दिया लेकिन जैसे ही वह ब्राहमन उस खौलते हुए तेल के गढ़े में गिरा वह तेल एकदम से थंडा पड़ गया इस विचित्र घटना को देखकर उस यम के दूद को बड़ा आश्चर्य हुआ ऐसा पहले कभी नहीं हुआ था उसने कितने ही पापियों को उस तेल के घड़े में डाला था वे सभी उस खौलते तेल में गिर कर छट पटाने लगते थे लेकिन जैसे ही वह ब्राहमन गिरा वह तेल अचानक से शांत और शीतल हो गया इस आश्चर्य को देखते ही वह यमदूत तीवर गती से दोरता हुआ यमराज के पास पहुँच गया यमराज ने पूछा हे दूत क्या बात है इतनी तीवर गती से दोरते हुए खिवा रहे हो फिर वह दूत कहता है हे यमराज आपने जिस ब्राहमन को कुमभी पाक में डालने के लिए कहा था जैसे ही हमने उसे कुमभी पाक नरक में डाल दिया नरक की अगनी बूज गई और वह खौलता हुआ तेल भी ठंडा पड़ गया फिर यमराज कहते हैं हे दूत ये तो बड़ी ही विचित्र घटना है ऐसा तो पहले कभी नहीं हुआ यमराज विचार कर रहे होते हैं तभी उस थान पर देवर्शी नारत पधारते हैं देवर्शी नारद को देखकर यम्राज अत्यंत प्रसन होते हैं और उन्हें प्रनाम करके उनका स्वागत करते हैं। फिर यम्राज नारद जी से कहते हैं हे देवर्शी आप उचित समय पर आये हैं। हमने आज एक अत्यंत पापी ब्राहमन को कुम्भी पाक नरक में गिराया है किन्तु उसके गिरते ही नरक की अगनी थंडी पर चुकी है और खौलता हुआ तेल भी शीतल बन गया है तब देवर्शी नारद यम्राज से कहने लगते हैं हे धर्मराज आपने जीस ब्राहमन को कुम्भी पाक नरक में डाला है वह नरक में डालने योग्य नहीं है क्योंक इस ब्राहमन के द्वारा अंजाने में ही ऐसा कर्म हो गया है जो नरक का नाश करने वाला है जो मनुष्य पुन्य करने वाले लोगों के साथ रहता है उससे उनके पुन्य का भाग अवश्य मिलता है और ये ब्राहमन तो एक महीने तक भगवान विश्नु के भक्तों के साथ इस ब्राहमन में आश्रम में रहते हुए नित्य तुलसी को जल अर्पन किया है इसलिए ये बहुत बड़ा पुन्यवान बन गया है। देवर्शी की बात सुनकर यमराज अत्यंत प्रसन होते हैं और ब्राहमन को कुम्भी पाक नरक से निकाल कर लाते हैं और अपने दूतों से कहते हैं हे दूत इस ब्राहमन महात्मा को ले जाओ और संपूर्ण नरकों का दर्शन कराओ। प्राहमन एक ही यक्ष बन जाता है। भगवान विश्णू की पूजा में और उन्हें चड़ाय जाने वाले भोग में तुलसी के पत्र अवश्य होने चाहिए क्योंकि तुलसी पत्र के बिना भगवान विश्णू किसी भी प्रकार का भोग स्वीकार नहीं करते हैं। इसलिए प्रत्य एक घर में तुलसी का पौधा अवश्य होना चाहिए। भाग्यशाली रहती हैं। तुलसी का विवाह भी अवश्य करना चाहिए। जिससे मनुष्य के सभी दुखों का अंध होता है और सांसारिक जीवन सुक में बीटता है। तुलसी के पौधे के पास दीपक जलाने के बाद दीपक को वहां से हटा देना चाहिए। क्योंकि तुलसी के नीचे बुझा हुआ दीपक रखना अशुब माना जाता है जिस स्थान पर भी तुलसी का पौधा होता है। उस स्थान को हमेशा ही स्वच रखना चाहिए। इसलिए नियमित रूप से तुलसी के पौधे का पास साफ सफाय का ध्यान रखें। तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गनेश जी की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए। साथ ही तुलसी के गंबले में अन्य किसी भी प्रकार का पौधा भी लगाना अशुब होता है। तुलसी के पौधे के पास कपड़े भी नहीं सुखाने चाहिए अन्यता कपडों से ग पत्तों को आप तुलसी की मिट्टी में ही दबा दें। इससे तुलसी का आशिरवाद प्राप्त होता है। जो बहुती अशुब माना गया है। घर में तुलसी का पौधा कभी सुखना नहीं चाहिए. शास्त्रों में ऐसी मान्यता है कि तुलसी का पौधा सूखना अकाल मृत्यू की सूचना देता है. घर में तुलसी का पौधा सूख जाए तो घर की सुख समृद्धी खत्म हो जाती है. सूखी हुई तुलसी में मालक् प्राप्तिक धर्म के दोरान महिलाओं को तुलसी के पौधे में पानी नहीं डालना चाहिए और तुलसी को स्पर्श करना भी वर्जित है। तुलसी का पौधा हमेशा ही घर के सामने लगाना चाहिए। इससे पूर्वत्वा उत्तर दिशा में लगाना सबसे आधिक शुब होता है। तुलसी के पास मरुस्थलिय पौधे रखना बेहद अशुब माना जाता है। ऐसे पौधों से नकारात्म कूर्जा निकलती है। शास्त्रों में कहा गया है जिन पौधों से हरी भरी कलियों की उत्पत्ती ना हो, उसके स्थान पर काटे निकलते हो तो ऐसे पौधों को तुलसी के पास कभी रखना नहीं चाहिए। अवश्य रखना चाहिए। तुलसी के गमले में शालिग्राम रखने से तुलसी का और भी अधिक शुब प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। शालिग्राम भगवान विश्णू का निराकार रूप माना जाता है। ये काले रंग का पत्थर होता है जिसे विलक्षन और मूल्यवान माना गया है। इसे अगर तुलसी के गमले में रखेगे तो आपके घर से संपून नकारात्म कूर्जा नश्ठ हो जाएगी। घर में केवल एक ही शालिग्राम की पूजा करनी चाहिए। पुरानों में कहा गया है भगवान विश्णू की मूर्ती से कहीं ज्यादा उत्तम होता है शालिग्राम की पूजा करना। शालिग्राम को चंदन लगा कर उस पर एक तुलसी का पत्ता रखना चाहिए। तो इस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण ने देवी सत्यभामा को तुलसी के पौधे को जल देने का महत्व बताया है और घर में तुलसी का पौधा लगाने के नियम बताये हैं। आपको ये कथा कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। जानकारी अच्छी लगी तो विदियो को लाइक जरूर करें। साथ ही कमेंट में जै श्री कृष्ण और जै मतुलसी जरूर लिखें। आपसे विनती है कि आप इस चैनल को सबस्प्राइब जरूर करें ताकि ऐसी ही आध्यात्मिक जानकारी आपको प्राप्त हो। आप सभी का धन्यवाद।